क्या आपने कभी ऐसी ट्रेन को देखा है जो एक छोटे से अपाटमेंट के अंदर से गुजरती है और एक तरह का पोधा होता है जिसके पत्ते देखने से सल लगता है कि वो कोई बर्ड से और एक वैब साइट है जिसमें आप अपनी डीटेल डाल के ये पता कर सकते है कि आप मज़दार फैक्ट जानने के लिए वीडियो को अन्त तक जरूर देखिए नमबर वन क्या आपको पता है अगर हमारे मन में किसी भी बीमारी को लेकर थोड़ा सा भी डर है तो आपका दिमाग आपके सरीर में उस बीमारी के लक्षन उत्पन कर देता है क्योंकि हमारा दिमा नहीं बलकि यह यूस इनस्थी तेक बैटरी है जी हां बैटरी जिसमें पावर स्टोरेज होता है इस बैटरी में 22 गिगावट्स पावर स्टोरेज होता है और इंजीनियर ने इसका नाम पंपेट स्टोरेज प्लान रखा है नमबर थी देखो यह पिक्चर कितना खूद फोटो को capture करने में अलन्मिक फिडिन को 6 साल लगे थे और इसने 7 लाख बी सजार बार ट्राइक करने के बाद फाइनली ये फोटो को capture किया था नमबर 4 इंगलीज में एक सब्द है बाई जो हम हर रोज यूज करते हैं लेकिन कुछ लोगों को इसका पूरा full form भी पता नहीं है तो जान लो बाई का full form होता है be with you every time नमबर 5 क्या आपको पता है टाइगर की एक प्रजाती होती है गॉल्डन टाइगर उसकी population बहुत कम है वो टाइगर पूरे वर्ल्ड में सिर्फ तीस ही है नमबर 6 ऑस्ट्रिलिया में एक पोधा होता है क्रेटल ओरिया उस पोधे के पत्ते बर्ड जैसे दिखते है इस पोधे को ग्रीन बर्ड के नाम से भी जाना जाता है नमबर 7 क्या आप जानते हो माइल स्टोन के उपर अलग अलग कलर क्यूं होते है अगर किसी माइल स्टोन के उपर येलो और वाइट कलर है तो उसका मतलब है कि आप नैसनल हाइवे पे जा रहे है और ग्रीन कलर है तो उसका मतलब आप स्टेट हाइवे पे जा रहे है और ब नींद आ रही है तो आप कोमेडी या कोमेडी का सोस सुनोगे तो आपकी नींद तुरंट चली जाएगी क्योंकि हस्ते टाइम पे कभी भी नींद नहीं आ सकती और अगर आप गाना सुन रहे हो तो नींद आने के चांसे बढ़ जाएंगे क्योंकि सोंग से हमारे ब्रेंड को रिलेक्स पील होता है नंबर 9 टाटा कमपनी के मालिक रतन टाटाने जब कार मैनुफेक्चरर का बिजनेस सूरू किया तो उसे बहुत सारी लॉस होने लगी तो वो फोर्ड कमपनी के मालिक के पास उसकी कमपनी को बेजने गए तो बिल फोर्ड ने उसकी बेिज़ती करके वापस फेज दिया और एक साल के बाद उसी फोर्ड कंपनी को रतन टाटा ने खरीद ली नमबर टैन ये देखो ये इंडिया का लार्जस फ्लोटिंग सोलार प्लांट केरला में है और इस प्लांट से हर साल 7.5 लाख यूनिट बिजली जनरेट होती है नमबर 11 क्या आपको पता है एक वेबसाइट है जिसमें आप अपनी डीटेल फिल करके ये चेक कर सकते है क्या आपकी मृत्यू कब होगी ये वो वेबसाइट का एड्रेस है www.dat-clock.org नमबर 12 क्या आपको पता है सभी ट्यूब के उपर इस तरह का एक square box होता है क्या आप जानते है इसका मतलब क्या होता है अगर किसी ट्यूब के उपर green color का box होता है तो उसका मतलब है वो natural tube है अगर red square है तो उसका मतलब है वो आधा natural और आधा chemical होता है अगर ब्लैक कलर का है तो उसका मतलब वो 100% केमिकल से बना होता है जर्मनी और ब्रेटन के पासपोर्ट दुनिया के most powerful पासपोर्ट माना जाता है क्योंकि ये पासपोर्ट वाले लोग बिना वीजा के 195 में से 177 कंट्री में सिर्फ पासपोर्ट पे ही बिना वीजा के ट्रावेलिंग कर सकते है दुनिया का तीसरा अमीर इंसान वोरन बफेट वो अभी भी उनके पुराने घर में रहते है जो उसमें 1958 में 31,500 डॉलर में खरीदा था क्या आपको पता है गुजरात के मैसा नामे एक महत है प्रहला जानी उसका दावा था कि उसने 70 साल से कुछ खाया नहीं और पानी का एक बूद भी नहीं पिया जो रीचेस परसन होते थे उनके पास ही कार होती थी और आज उल्टा हो गया सभी लोगों के पास कार होती है लेकिन जो रीचेस होते है उनके पास ही गोड़े होते है नमबर 17 क्या आपको पता है एक दिन एक कोब्रा ने नेपाली फार्मर को बाइट कर दिया मतलब डंक मार दिया जिसका नाम मोहमत सलामुदिन था और उसे कुछ नहीं हुआ और थोड़ी देर बाद उस फार्मर ने गुसे में आके उस कोबरा को बाइट कर दिया तो कोबरा मर गया लेकिन उस फार्मर को कुछ नहीं हुआ इसका मतलब ये हुआ कि वो आदमी कोबरा से भी जहरिला था नमबर 18 एक बार एक ट्रेक्टर कंपनी के ओवनर फरारी खरीदने गए तो फरारी कंपनी के ओवनर ने उसकी इंसल्ट कर दी कि आप ट्रेक्टर हेंडल करने वाले फरारी को हेंडल नहीं कर सकते आपको जानके सोक लगेगा कि आज वो ट्रेक्टर कंपनी का नाम लेंबोरगिनी है जो फरारी से भी बड़ी कंपनी है अगर किसी बिच्चु के ओपर थोड़ी सी भी सराब डाल दी जाए तो वो बिच्चु पागल होके खुद को ही काट लेगा और मर जाएगा नमबर 20 से पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल वाले बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि अगली वीडियो अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए नमबर 20 हमने बहुत पार देखा और सुना है कि जापान में मेट्रो किसी भी बिल्डिंग से होते हुए गुजरती है लेकिन ये देखो चाइना में मेट्रो ट्रिन एक छोटे से अपार्टमेंट के अंदर से गुजरती है थैंक यू फोर वाचिंग दिस वीडियो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब